So good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर एंड लेट्स डिस्कस आज के uh, जो टॉपिक्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। अगर आप सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल से ज़रूर से जुड़ें। सो, uh, आज के जो टॉपिक्स हमारे हैं like we will discuss about the fourteenth amendment act. Fourteenth amendment act related with US constitution news में है। स्टैगफ्लेशन इकोनॉमी का टॉपिक है, this is linked with economy. AITGA economy plus IR का टॉपिक है। Arecibo मैसेज क्या होता है, साइंस का टॉपिक है। ज्योग्राफी ऑफ ताइवान ज्योग्राफी का टॉपिक है। ग्लोबल गोल ऑफ एडाप्टेशन फिर मेंस का क्वेश्चन है। तो ये आपका जो कॉप ट्वेंटी एट है उसमें मैंने बोला था जगह छोड़ के रखना, तो उस पर एक नई चीज़ और आई है तो वो डिस्कस करेंगे। सो ये सारे टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे। आज का क्वेश्चन देख लो, और ये कॉप ट्वेंटी एट के कंटेक्स्ट में ही ये क्वेश्चन मैंने फ्रेम किया है। Adaptation and mitigation are two equally placed strategy against climate change but not equally are equally, थोड़ा सा फ्रेमिंग और मैं करूँगा इसमें, बट not equally placed. कुल मिला के यह है कि दोनों ही स्ट्रेटजीज को एक समान रखा गया है बट असल में वो इक्वली प्लेस्ड नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा ये यहाँ दो शब्द का थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। Adaptation and mitigation are two equal equally equal equally placed strategy against climate change but not but not equally given importance, ऐसा कुछ करके क्वेश्चन थोड़ा सा मैं लैंग्वेज इसमें चेंज करूँगा, एक दो पॉइंट, मतलब यहाँ दो जगह पे एक ही सेम शब्द यूज्ड हो गया ना, उसे थोड़ा चेंज करना। हिंदी में आप देख लो, जलवायु परिवर्तन के खिलाफ अनुकूल और समान दो समान रूप से रखी गई रणनीतियाँ हैं लेकिन समान रूप से नहीं रखी गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ, कोई डाउट है तो आप इस नंबर पे मुझे रीच कर सकते हैं। Saurabh Pandey CSE app जरूर से डाउनलोड करें, ठीक है। गूगल स्टोर पे जाके आप लोग डाउनलोड करें। इसमें ऐप के अंदर आपको फ्री ई कंटेंट भी अवेलेबल है, पॉइंटर करंट अफेयर्स भी है, वो भी आपको डाले जाते हैं, वो भी आप लोग गो थ्रू हो सकते हैं, तो उसको भी गो थ्रू होना है। और वेबसाइट भी है Saurabh Pandey U P S C dot com करके जो वेबसाइट है उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं, उसमें आपको सारा कंटेंट हिंदू का और ये सब भी आपको अवेलेबल रहेगा। एग्रीकल्चर ऑप्शनल अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है, तो इसको ज़रूर से करें। फर्स्ट तारीख से सारी की सारी जो क्लासेस हैं आपको अवेलेबल हो जाएंगी। तो ये है। प्लस ये जो मेंटरशिप प्रोग्राम है, आप लोगों ने मेल भी काफ़ी सारे लोगों ने भेज दिया है, जो अभी सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, चौबीस की तैयारी कर रहे हैं, तो मेंटरशिप प्रोग्राम को मिस नहीं करना है। अगर आपका प्रीलिम्स क्लियर होता है, आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है तो अलग एक स्थिति है, बट अगर प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो रहा है, प्रीलिम्स से रिलेटेड कई सारे चीज़ें हैं, प्लान अच्छे तरीके से नहीं हो रहा है, तो इस प्रोग्राम का हिस्सा आपको बनना चाहिए, ठीक है, ज़रूर से बनना चाहिए। और आपको मुझे मेल करना है ज्वाइन करने के बाद, क्योंकि देखो इस प्रोग्राम में बहुत सारी चीज़ें हैं, ये प्रीलिम्स की tricks and practice, static book reading, weekly target और ये सब कुछ आपको अवेलेबल रहेगा। प्लस ये सारा मुझे इन्फॉर्मेशन आप इस मेल आईडी में करना है, Saurabh Pandey four five six three two one करके to at the rate Gmail dot com, ये सारा करके मुझे मेल करना है। वही लोग जो लोग इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, ठीक है, जो ज्वाइन कर चुके हैं, तो विद रिसिप्ट आपको मुझे मेल कर देना है। चलो शुरू करते हैं। This is important टॉपिक, इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, कुछ जो इम्पोर्टेंट कंटेक्स्ट है उस, उसमें। इस पर हम लोगों ने फाइव ए एम पे आ, आ, ठीक है, तो यहाँ पे आ, इस पर हम लोगों ने फाइव एम सीरीज़ पे चर्चा ऑलरेडी जो है, अगर आप देखोगे तो we have discussed about in the five AM series. But यहाँ पे देखो बहुत ज़्यादा हमें इसके पॉलिटिकल एंगल पे नहीं जाना है क्योंकि वो हमारे काम का नहीं है, but we have to discuss in the context, क्योंकि जीएस पेपर टू में हमें दूसरे जो संविधान है दूसरे देशों के उनके कंपैरिजन के कंटेक्स्ट में चीज़ें रहती हैं, तो इसलिए पता होना चाहिए। सो, यहाँ पे अगर देखा जाए, if you if you can see, तो यहाँ पे कोलोराडो सुप्रीम कोर्ट ने रूल रूल्ड किया है डोनाल्ड ट्रंप इनएलिजिबल फॉर 2024। देखो सिंपल सा अगर आप देखोगे, जब पिछली बार डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इलेक्ट होकर नहीं आए तो वहाँ के पार्लियामेंट पे अटैक हुआ था और उसमें कहा गया कि डोनाल्ड ट्रंप के जो सपोर्टर हैं उन लोगों ने किया था। अब देखो ये अगर आप इंडियन डेमोक्रेसी देखो तो इस कंटेक्स्ट में हम थोड़ा मेच्योरिटी रखते हैं, ऑल्दो अभी सिक्योरिटी ब्रीच रहा था और सिक्योरिटी ब्रीच में गवर्नमेंट ने भी बहुत ज़्यादा मतलब उस चीज़ को स्ट्रिक्ट लिया है, लेकिन अगर आप यूएस की बात करो तो वहाँ तो बहुत स्थिति ख़राब थी उस समय, बहुत सारे लोग पूरा पार्लियामेंट के अंदर चले गए, तो वहाँ का जो पार्लियामेंट जिसे वहाँ कांग्रेस कहा जाता है, अब उसमें जो इन्वेस्टिगेशन और सारी चीज़ें हुई तो कहा गया कि इसके लिए डोनाल्ड ट्रंप और उनके सपोर्टर्स जिम्मेदार हैं। तो उसी कंटेक्स्ट में एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है जिसका नाम फोर्टीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है आपका। तो यहाँ पे जो कोलोराडो कोर्ट है उसने जो डोनाल्ड ट्रंप है उन्हें इनएलिजिबल रखा है। फोर्टीन्थ अमेंडमेंट एक्ट जो है आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है और जिसको रेटिफाई किया गया था 1868 में जब सिविल वॉर ख़त्म हुआ था उसके बाद 1868 में इसको किया गया था, और इसका सेक्शन थ्री है जिसके तहत उन्हें ये कहा गया कि वो आपका इलेक्शन अब वो नहीं लड़ सकते। तो सेक्शन थ्री बेसिकली कोई भी ऐसा इंडिविजुअल है जैसे कुछ ऐसा कार्य करे, जैसे अभी यहाँ वहाँ की कांग्रेस पर अटैक कर दिया या वॉर अगेंस्ट यूएस, ऐसा कुछ स्थिति आए तो उसके उस उसको अलाउ नहीं किया जाएगा कि वो प्रेसिडेंशियल पोस्ट या फिर जो इलेक्शन है वो लड़ सके। तो यहाँ पे ये सेक्शन थ्री इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है। एंड ये जितने भी फेडरल स्टेट ऑफिसेस जितने भी हैं, मतलब उनके सेंटर स्टेट लेवल पे जितने भी ऑफिसेस हैं उन पर सब पे ये अप्लाई जो है वो होता है। एंड उन्हें कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करना है, जितने भी हैं वो रूल्स ऑफ गवर्नेंस, मतलब जो उनके रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, संविधान है, उसको रिस्पेक्ट करने की बात की गई है। तो इस सेक्शन थ्री के तहत डोनाल्ड ट्रंप है उनको डिस्क्वालीफाई किया गया। एंड ये जो प्रोविज़न है, जो भी वायलेंस में इंगेज हो, इंगेज होंगे, जब मान लो, जैसे मान लो अभी हार गए और उससे फिर वायलेंस कर दिया, जैसे डोनाल्ड ट्रंप का केस था जो भी कहा भी गया था, सो, एक ही रास्ता बचता है कि वहाँ की जो पार्लियामेंट है वो दो तिहाई बहुमत से उस चीज़ को रिवर्स कर दे, अदरवाइज़ फिर बहुत मुश्किल होगा। अगर और कोई और ऑप्शन होगा तो फिर हम डिस्कस करेंगे, लेकिन फ़िलहाल के लिए जो भी ऐसे आ, रोके जाते हैं जिस section three fourteen constitution amendment US constitution के, तो उनको they are not allowed like election नहीं लड़ सकते हैं वो। एंड अगर ये जो जजमेंट आता है इसके खिलाफ अगर मतलब इसको रिवर्स करना है तो वहाँ के पार्लियामेंट को दो तिहाई बहुमत से इस चीज़ के लिए एक्सेप्शन डोनाल्ड ट्रंप के लिए प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो अब इस पर बहुत निर्भर करता है कि कितना ज़्यादा या किस प्रकार का रिपब्लिकन पार्टी जो है, जिस डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी है, उनको किस प्रकार का सपोर्ट है या उनके नंबर किस तरीके से हैं आपके वहाँ के पार्लियामेंट के अंदर। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। तो यहाँ पे हमें एक टॉपिक पढ़ना है इकोनॉमी के कंटेक्स्ट में, and that is stagflation. Stagflation करके एक टॉपिक आता है आपका, स्टैगफ्लेशन। ये टॉपिक आपका इकोनॉमी के अंदर हम we can include it under economy section, ठीक है। स्टैगफ्लेशन एक अच्छा टॉपिक आ जाता है। और यहाँ पे देखो अभी फ़िलहाल देखो डेटा तो चेंज होता रहता है, तो reserve reserve bank of India ने कहा है कि जो रिस्क ऑफ स्टैगफ्लेशन की अगर बात करें तो धीरे धीरे उसमें कुछ कमी आएगी। तो हमें थोड़ा सा देखना क्या है, what basically stagflation, stagflation आखिर क्या होता है। तो इसको समझने के लिए जैसे <clears throat> इसके इसको समझने के लिए कुछ एक थोड़ा सा हम लोग समझते हैं, कुछ एक अंडरस्टैंडिंग है उसको थोड़ा सा समझते हैं, उसके बाद ही स्टैगफ्लेशन की क्लैरिटी और अच्छे तरीके से आ पाएगी, क्योंकि ओवरऑल हमें कंसेप्ट भी we need to know about the related concept as well. So let's discuss the before that let's discuss certain things, और फिर जो भी कंटेंट इसमें स्टैगफ्लेशन के कंटेक्स्ट में उसको we will discuss. So let's see. तो देखो यहाँ पे एक चीज़ क्या हमें समझनी है, what we have to understand is कि when you talk about stagflation, so before understanding the stagflation we need to understand about the inflation. Inflation और एम्प्लॉयमेंट का एक uh, जो है देखते हैं। देखो जनरली क्या कहा जाता है कि जब भी इन्फ्लेशन की स्थिति होती है तो कहा जाता है कि जब आपका डिमांड और सप्लाई के बीच में गैप होता है, जब डिमांड और सप्लाई के बीच में गैप होगा, मान लो किसी चीज़ की डिमांड बहुत हाई है, सप्लाई कम है, तो उस स्थिति में रहता है कि डिमांड को बढ़ाया जाए, मतलब डिमांड और सप्लाई के, तो इस ये अगर डिमांड ज़्यादा है, मान लो डिमांड 100 यूनिट की है, सप्लाई 80 यूनिट की है, तो कहा जाएगा 20 यूनिट और ऐड करो। तो जब आप सप्लाई बढ़ाओगे तो इससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। ये कहा जाता है कि जब इन्फ्लेशन या महंगाई की स्थिति होगी तो उस महंगाई की स्थिति में इकोनॉमी में रिफ्लेक्ट क्या होता है, डिमांड एक तरीके से रिफ्लेक्ट होता है। इसका मतलब क्या है कि लोगों के पास पैसा है, वो चीज़ें चाहते हैं। तो इससे क्या होगा कि जब इस डिमांड को मीट करने के लिए हम एक सिस्टम प्लेस करेंगे या उसको मीट करेंगे तो इससे जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी है, that employment opportunity will also improve, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी आपकी काफ़ी अधिक इंक्रीज होगी। तो जनरली इन्फ्लेशन अगर एक लेवल ऑफ इन्फ्लेशन है, उस लेवल ऑफ इन्फ्लेशन के साथ जुड़ा क्या रहता है कि हम ये कहते हैं कि ठीक है कि एम्प्लॉयमेंट की स्थिति आपकी बनी रहे।
बनी रहती है। मतलब अगर इन्फ्लेशन थोड़ा बहुत है और एक रेंज तक इन्फ्लेशन है तो वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी आपका रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि इन्फ्लेशन जो है, इन्फ्लेशन भी है और उसके साथ अनएम्प्लॉयमेंट की स्थिति भी बनी होती है। अनएम्प्लॉयमेंट भी है और इन्फ्लेशन की स्थिति दोनों चीज़ें बनी हैं। तो इस स्थिति को हम जो शब्द यूज़ करते हैं that we also call it as stagflation. We use this term called as stagflation शब्द इस्तेमाल करते हैं, जिसमें आपके पास इन्फ्लेशन है और आपके पास अनएम्प्लॉयमेंट, दोनों चीज़ें रहती हैं। तो अगेंस्ट मतलब वो जो नॉर्मल थॉट प्रोसेस है उसके एक तरीके से आप कह सकते हो कि उसके जस्ट थोड़ा सा ये चीज़ अपोजिट कंसीडर की जाती है कि आपके पास इन्फ्लेशन भी है और आपका अनएम्प्लॉयमेंट। अब इसके पीछे क्या कई रीजंस हो सकते हैं, there can be various reasons for it. जैसे मान लो मान लो generally inflation non economic factor की वजह से भी हो सकता है। नॉन इकोनॉमिक जो फैक्टर्स हैं उन नॉन इकोनॉमिक फैक्टर की वजह से भी there can be an inflation. तो ये क्या है कि जो नॉन इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं उसकी वजह से भी इन्फ्लेशन जो है वो आपका हो सकता है। तो अगर ऐसी स्थिति होगी कि नॉन इकोनॉमिक फैक्टर से है तो फिर हम उसको एम्प्लॉयमेंट, मतलब सपोज करो क्लाइमेट चेंज हो गया, अब इसमें क्या होगा, सप्लाई साइड क्या ही इंक्रीज आप करोगे, या वॉर की स्थिति हो जाए ऐसा है, या कोई भी ऐसा फैक्टर हो जो कि हम मतलब जो कि किसी भी फैक्टर की वजह से आपका जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी ना क्रिएट करे। तो जब ऐसी स्थिति बनेगी जहाँ पे आपके पास व्हेन यू हैव, यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा है कि when you have like economic growth भी नेगेटिव है, इन्फ्लेशन भी हाई है और अनएम्प्लॉयमेंट भी हाई है। मतलब इन्फ्लेशन भी हाई है, जैसे अगर आप ऐसे ड्राई ड्राई ड्रॉ करोगे तो एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट भी आपका बढ़ रहा है और इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है। तो ये जो स्थिति है इसको हम स्टैगफ्लेशन शब्द जो है इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। ये आई होप यहाँ तक आप लोग को क्लियर हो गया होगा। So we use this term called as stagflation शब्द हम इसके लिए जो है वो इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं India ASEAN to rejig 15 years trade pact in early 2024। देखो टॉपिक्स को पिक करना भी देखना पड़ता है कि किस तरीके के टॉपिक्स, कई टॉपिक्स होते हैं कि एकदम बिल्ड होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया ना कि बिल्ड हो रहे हैं एकदम अभी, जैसे होता है ना कि एक पौधा है, अभी पौधा बस निकला ही हुआ है, अब उसी में आप उसके पौधा काट लो तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो उसमें क्या है कि जैसे कोई टॉपिक हो, हेडलाइंस आ गई, कुछ ऐसी स्थिति आ गई, तो अब वो टॉपिक बिल्ड हो रहा है। टॉपिक बिल्ड हो, होने के बाद थोड़ा बहुत बिल्ड हो, सो थोड़ा वेट करो, दो तीन दिन वेट करोगे बढ़िया पूरा आर्टिकल आ जाएगा। जैसे कल क्रिमिनल लॉस पे हमने पूरा डिस्कस कर लिया, टेलीकॉम के ऊपर हमने पूरा डिस्कशन कर लिया, उसमें बहुत रिसर्च नहीं करना या किसी मतलब बहुत डेप्थ में नहीं चले जाना कि आप किसी से अपने बहस में जीतना चाहते हो, वो कुछ अलग बात है कि किसी से डिबेट कर रहे हो उसमें आप कुछ एक बहुत कुछ पॉइंट डाल के आपको कुछ पॉइंट मतलब एडवांटेज मिल जाए। लेकिन आपको क्या करना है कि हमें कोई टॉपिक उसका नॉलेज होना चाहिए, हमें उस टॉपिक के बारे में पता होना चाहिए और एक पॉजिटिव अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो रखे हो उस चीज़ को लेके, तो एक पॉजिटिव अंडरस्टैंडिंग हमें होनी चाहिए। अब इस इस यहाँ पे अगर आप देखो, इफ यू सी हियर, अगर यहाँ पे अगर आप देखो तो India ASEAN to rejig 15 years trade pact in early 2024। अब यहाँ पे देखो न्यूज़ क्या है, ये बस बिल्ड हो रहा है, थोड़ा इन्होंने बोल दिया, बोला कि फरवरी के महीने में इस पर डिस्कशन होगा। चलो हमें डिस्कशन होगा तो फरवरी के महीने में जो भी डिस्कशन होगा फरवरी में आर्टिकल आएगा, हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी हमारा काम क्या है, अभी हमारा काम कुछ पॉइंट्स जानना, आसियान के बारे में जानना है, इस ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में जानना है कि वो आखिर क्या, और इंडिया के कंसर्न के बारे में जानना। तो इससे थोड़ा हमारी स्थिति अच्छी बनी रहेगी कि फरवरी में जब डिस्कशन होगा तो हम फिर और अच्छी तरीके से चीज़ें समझ पाएंगे। तो अभी आपको ये आईआर के अंदर लिख सकते हो या इकोनॉमी वाले पार्ट में लिख सकते हो, इंडिया आसियान ट्रेड एग्रीमेंट, ठीक है, ये आपको टॉपिक मेंशन करना। चलो अब यहाँ पे पहले तो आप आसियान के बारे में जानो, बेसिक फैक्ट्स हैं, कब बना, कई बार प्रश्न बन जाता है, ठीक है। तो ये बेसिक फैक्ट्स पूरे के पूरे लिखे हुए हैं कि जो ये स्टैब्लिश कब हुआ, 8 अगस्त 1967 में, बैंकॉक डिक्लेरेशन इससे रिलेटेड है, आसियान डिक्लेरेशन या बैंकॉक डिक्लेरेशन किससे रिलेटेड है, इसके founding countries Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand थे, ब्रुनाई जो है वो 1984 में जुड़ा, वियतनाम आपका 95 में, फिर लाओस जो है और म्यांमार जो 97 में जुड़ा, कंबोडिया 1999 में जुड़ा, और 99 में फिर आज प्रेजेंट फॉर्म में जो आसियान देश है जिस पर टोटल 10 कंट्रीज हैं वो प्रेजेंट फॉर्म में 1999 में है। तो ये प्रीलिम्स का फैक्ट हो गया। अब इसमें देखो, इसमें ये सारे देश हैं, सारे देश आ जाते हैं। कमेंट सेक्शन बताओ, खुद बताओ कि आ, इन आसियान कंट्रीज जो हैं, इन आसियान कंट्रीज में कौन से देश जो हैं इंडिया के साथ अपने रिलेशन को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं और क्यों, ये थोड़ा सा बताना, ठीक है। एक का नाम पी से स्टार्ट होता है और एक का नाम वी से स्टार्ट होता है, थोड़ा हिंट दे दिया मैंने। तो यहाँ पे देखो, ये एक फिलीपींस है, लाओस है, लाओस, फिलीपींस है, Laos, Cambodia, Singapore, Indonesia, Malaysia, Brunei, ये सारे देश जो है आपके इसके अंदर आते हैं। अब यहाँ पे आसियान इंडिया ट्रेड जो है इन गुड्स एग्रीमेंट अगर देखा जाए, ASEAN India trade in goods agreement अगर देखा जाए तो यहाँ पे ये जो ट्रेड डील है, 10 देश हैं आसियान के और भारत के बीच में ये एग्रीमेंट आपका साइन किया गया था 2009 के अंदर और बैंकॉक के अंदर आपका आया था एग्रीमेंट, अफेक्ट में 2010 में आया, ये फैक्ट याद रखना है, 2010 में एग्रीमेंट। अच्छा, ट्रेड एग्रीमेंट क्यों साइन करता है, ठीक है, trade agreement, normal trade agreement और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में क्या अंतर है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जैसे मान लो हम अगर किसी के साथ व्यापार करते हैं तो आसानी से व्यापार हो जाए और किसी भी प्रकार का कोई है, ऐसा ना हो कि हम उनके प्रोडक्ट पे दुनिया भर का टैक्स लगा रहे हैं या वो हमारे प्रोडक्ट पे टैक्स लगा रहे हैं, ये कोई ऐसी स्थिति ना रहे, ऐसी कोई स्थिति ना रहे कि किसी भी प्रकार का टैक्स और किसी भी प्रकार का आ, मतलब बहुत ज़्यादा ऐसा आप इम्पोज कर रहे हो, कोटा सिस्टम डाल रहे हो, कुछ ऐसा ना करो। तो ये खास तौर से जनरली जैसे ट्रेड एग्रीमेंट में तो एक ट्रेड में चीज़ें मुतलाइन की जाती हैं, लेकिन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में इस चीज़ को मिनिमम रखा जाता है, किसी भी प्रकार का ट्रेड या नॉन ट्रेड बैरियर जो है उस पर ना अप्लाई हो। ट्रेड बैरियर जैसे कोई टैक्स वैक्स लगा दिया, नॉन ट्रेड बैरियर जैसे कोटा सिस्टम कर लिया कि इस देश से हम इतना ही लेंगे, तो या प्रोटेक्शनिस्ट टेंडेंसी अपना ली। तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में जनरली जो ट्रेड और नॉन ट्रेड बैरियर है उनको जीरो या मिनिमम रखा जाता है।
तो यहाँ पे आसियान और इंडिया के बीच में जो एग्रीमेंट है गुड्स के कंटेक्स्ट में, वो 2009 के अंदर कंसल्टेशन हुआ, 2010 में एग्रीमेंट आपका फोर्स में आया और इसमें ट्रेड दोनों के बीच में बढ़ा भी। 2019 में लगभग डॉलर 86 बिलियन तक ट्रेड पहुंचा। फिर 2018-19 की बात करें तो 97 बिलियन डॉलर तक जो है लाइक पहुंचा, लेकिन फिर वो रिड्यूस भी है 17-18 में बिकॉज ऑफ कोविड 19, ये चीज़ रिड्यूस भी हुई है। अब एग्रीमेंट जो है उसमें आपका जो ट्रेड है वो फिजिकल गुड्स और प्रोडक्ट में है, फिजिकल गुड्स हैं मतलब जो डिफरेंट गुड्स हैं उनके उसमें व्यापार करने की बात इसमें की गई है। फिर आसियान और इंडिया ने एक सेपरेट एग्रीमेंट सर्विस के लिए भी साइन किया है। ये फैक्ट्स याद रखना कि 2010 में जो एग्रीमेंट था उसमें गुड्स के कंटेक्स्ट में था, सर्विसेज में हम जैसे मान लो आईटी सेक्टर की सर्विसेज हो गई है सारे, आईटी में हम 2014 मतलब जो सर्विस सेक्टर में जो एग्रीमेंट साइन हुआ इंडिया आसियान के बीच में वो 2014 के अंदर आपका आ, साइन आ, किया आ, गया। और अब यहाँ पे ये भी कहा गया कि 2010 में जब गुड्स से रिलेटेड एग्रीमेंट साइन किया गया तो ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्री ट्रेड एरिया बन गया, जिसमें combined market close to one eight one point eight billion हो गए, क्योंकि 10 देश आसियान के हो गए और बाकी हम हो गए। अब यही एक ज़रूरी चीज़ आप समझने का प्रयास करो, इंडिया आसियान देशों से जुड़ कैसे सकता है? आसियान देशों से जुड़ सकता है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में अगर मान लो पूरा कॉरिडोर बन जाए बढ़िया तरीके से, अब पूरा समझो उसका थोड़ा मैप को इमेजिन करो, एक तो इंडो पैसिफिक का रीजन हो गया, उसके बाद आसियान देशों से इंडिया का नॉर्थ ईस्टर्न रीजन कनेक्ट हो जाए, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन अगर हमारा डेवलप हो जाएगा तो वो एक गेटवे बन जाएगा हमारे लिए पूरा का पूरा साउथ ईस्ट एशियन देशों से या आसियान देशों से जुड़ने का। लेकिन चाइना कभी नहीं चाहेगा, इसलिए वो डिस्टर्बेंस तो नॉर्थ ईस्ट में कराता ही है, है ना, कोई ना कोई डिस्टर्बेंस करेगा कि सारे प्रोजेक्ट आपके फेल हों या कुछ स्थिति बनी रहे। और म्यांमार को कंट्रोल पूरे तरीके से चीन ने कर रखा है इस समय। अगर इस समय वहाँ डेमोक्रेटिक सरकार जो पहले थी, अगर वो, क्योंकि इंडिया के साथ उसका बढ़िया रिश्ता था, अगर म्यांमार के साथ में वो सरकार रहती तो काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स आते, पास होते, और म्यांमार के साथ हमारे पूरे जो हाईवेज़ और ये सब चीज़ें हैं वो प्रोजेक्ट भी काफ़ी हद तक रन होते, जो कभी हम चैलेंजेस फेस कर रहे हैं कंपेरेटिवली कम हम फेस करते। और चीन कभी नहीं चाहेगा कि ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन इंडिया का साउथ ईस्ट एशियन देशों के साथ जुड़े, क्योंकि कल्चरल लिंकेज हमारा बहुत अच्छा है साउथ ईस्ट एशिया के साथ, कंबोडिया या थाईलैंड और इन सब रीजन हमारा कल्चरल रिश्ता अच्छा है। जैसे इंडोनेशिया में ही चले जाओ तो वहाँ पे बाली नाम का द्वीप है, अगर आप सुना भी होगा तो वहाँ पे जैसे रामायण से बहुत अच्छा लिंकेज है, वहाँ जाओगे तो आपको लॉर्ड रामा और ये जो है हनुमान जी और रावण, इनकी बड़ी बड़ी मूर्तियाँ मिलेंगी, वहाँ लोग प्रैक्टिस करते हैं, फॉलो करते हैं। सुन के हैरानी होगी बट जो गए होंगे उन्होंने देखा होगा इस चीज़ को। तो ये क्या कल्चरल लिंकेज बहुत अच्छा है हमारा। तो चाइना से ज़्यादा हम जल्दी से मतलब भले उनका थोड़ा फेथ और वो डिफरेंट हो, लेकिन चाइना से ज़्यादा तेज़ी से हम वहाँ पे इन्फ्लुएंस बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर हमारी कनेक्टिविटी ही नहीं होगी तो लिंकेज जो है टूट जाएगा। तो वो एक इंडिया को म्यांमार से ब्लॉक करके और अपना अलग से कॉरिडोर बना देगा।
तो ये स्थिति चाइना की बनी हुई है। बट हमने 2010 में गुड्स के साथ एग्रीमेंट का किया, 2000 आपका जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टीन में हमने सर्विस के साथ एग्रीमेंट साइन किया, और ये एक बहुत बड़ा फ्री ट्रेड एरिया बन सकता है क्योंकि 1.8 बिलियन लोग हैं भारत, आधा तो 1.4 बिलियन तो भारत में ही हो गया, बाकी थोड़े बहुत जो है तो थोड़े बहुत मतलब जो है 10 बिलियन, मतलब बाकी 0.4 बिलियन जो है वो आपके आसियान देश के 10 देश हैं उनके आपके आ, बन गए। तो धीरे धीरे हमने काफ़ी सारे जो जैसे यहाँ पे लिखा है ना कि हमने टैरिफ्स को लिबरलाइज किया, इसका मतलब होता है कि जैसे टैरिफ का मतलब होता है कि कोई प्रोडक्ट किसी देश से आ रहा तो उसमें आपने टैक्स और ये सब लगा दिया, तो उसको हमने धीरे धीरे दोनों लोगों ने थोड़ा इसको लिबरलाइज किया, मतलब जो टैक्स और ये सब जो इम्पोज किया जाता है उसको रिड्यूस आपका किया। फिर देखो बातचीत क्या चल रही है, बातचीत या कंसर्न सबसे बड़ा ये है कि जो भी एग्रीमेंट आया वो उसमें फ़ायदा आसियान देशों को ज़्यादा हुआ है। जो ट्रेड डेफिसिट है, ट्रेड डेफिसिट मतलब हम उनसे ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं और हमारा एक्सपोर्ट कम है, हमारा जो एक्सपोर्ट है वो कम है, इंपोर्ट हमारा ज़्यादा है, इससे ट्रेड डेफिसिट है। तो एक तो इन चीज़ों पे चर्चा फरवरी में, में भी आपका हो जाए। दूसरा ये भी कहा गया कि उसको जो भी ट्रेड एग्रीमेंट है उसको क्या करना, मॉडर्नाइज करना, मॉडर्नाइज करना जिसमें कई नए एरियाज को इंक्लूड करना, लेबर लॉ से related, environment, small medium enterprise, gender part, ये सब चीज़ें मतलब नए जो बदलाव हो रहे हैं उनको भी इंक्लूड करना। और इंडिया के कंसर्न को भी जो ट्रेड डेफिसिट वाला पॉइंट है वो भी एक चीज़ जो है फोकस करना कि जैसे इंडिया का ट्रेड डेफिसिट है लगभग dollar seven point five billion per annum, जो कि बड़ा है। अच्छा, कमेंट सेक्शन बताओ कि अगर किसी देश के साथ ट्रेड डेफिसिट है हमारा ज़्यादा तो उससे इंडियन इकोनॉमी पर क्या नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, बताना एक बार कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे कहा यह गया कि ये जो आ, इंडिया और आसियान के बीच में एग्रीमेंट है उसको मॉडर्नाइज करना बहुत ज़रूरी है। मॉडर्नाइज पार्ट लेबर लॉ में, एनवायरनमेंट, जेंडर एस्पेक्ट, इन सारी चीज़ों में ट्रेड डेफिसिट ना हो उस चीज़ को देखना, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे इंप्रूव करें, मार्केट एक्सेस कैसे इंप्रूव करें, और कौन से एरियाज़ में इंडिया जिसमें अच्छा है वो उसका मार्केट एक्सेस दें, क्योंकि ये लोग मना कर देते हैं सर्विस सेक्टर में इंडिया के बहुत सारी चीज़ों को मना कर देते हैं, बोले बहुत सारे इंडियंस इनके देश में आ जाएंगे ऐसा कुछ, क्योंकि अगर सर्विस सेक्टर एक बार ओपन कर देंगे तो सर्विस सेक्टर एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पर लोगों को वहाँ जाना पड़ता है, तो उससे फिर ये लोग के जो माइग्रेशन के रूल्स हैं वो थोड़ा सा डिफिकल्ट बना देते हैं। तो इंडिया सर्विस सेक्टर में बहुत अच्छा है इस वजह, लेकिन क्योंकि इनके थोड़े से रूल्स इतने आसान नहीं कि हम वहाँ जाके रह के और ये एरियाज़ में काम कर सकें, तो ये इस वजह से चीज़ें थोड़ा सा डिले हो जाती हैं। तो इंडिया इस चीज़ को थोड़ा सा इम्प्रूव करने का प्रयास करेगा। जो हमारी साथ में डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ हैं उनको हम कैसे कैसे हम अपने प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट अगर इंपोर्ट हो रहा है हमारे देश के अंदर तो हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री फिर उसको टैकल नहीं कर पाएंगी। मान लो किसी प्रकार की सुविधा या सब्सिडी जो है वो प्रोवाइड की जा रही है जो देश आसियान देश हैं उनके कंपनीज जो वहाँ से हैं तो उनको ज़्यादा बेनिफिट होगा, इंडियन डोमेस्टिक मार्केट उससे इतना अधिक कॉम्पीट आपका नहीं आ, कर पाएगा। फिर एनवायरनमेंट लेबर पार्ट भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, आ, ये एक टॉपिक आपका साइंस वाले पेज में देखोगे तो उसमें होगा। तो यहाँ पे आ, <clears throat> इसमें हम लोग दो चीज़ें डिस्कस करेंगे। अब यहाँ से मैंने जो टॉपिक आपके लिए पिक किया है साइंस वाला पार्ट है, थोड़ा सा ध्यान से ध्यान से देखना। तो ये साइंस के कंटेक्स्ट में ये टॉपिक इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब आपने इसके बारे में नहीं पढ़ा होगा, अब इसमें मैंने बहुत सर्च किया कि अच्छा क्या काम हमारे एग्जाम के लिए हो सकता है। आप देखोगे तो यहाँ पे एक आता है कंसेप्ट ऑफ Arecibo मैसेज, ये कंसेप्ट मैंने पिक किया है। लास्ट एकदम छोटा सा शब्द मेंशन्ड है, पूरा आर्टिकल पढ़ा उसमें देखा बहुत से कॉमन से पॉइंट्स हैं, उसमें तो पूरा कहानी सुना देने से कोई मतलब नहीं है। तो क्या क्वेश्चन बन सकता है, तो यहाँ पे जो टॉपिक मेरे लिए निकल कर आया वो Arecibo मैसेज क्या होता है, ठीक है। तो जनरली क्या होता है कि ये साइंस का टॉपिक है, पहले तो समझना। अब इसमें थोड़ा सा कहानी सुनो कि जैसे हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं ये जानने के लिए कि अच्छा कहीं और भी लाइफ एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती है, उसमें काफ़ी मूवीज़ वूवीज़ भी आपने खूब सारी देखी होंगी। अब कैसे कम्युनिकेट हम कर सकते हैं उनसे, कम्युनिकेट मैसेजिंग के थ्रू हो सकता है, व्हाट्सअप में तो नहीं होगा, लेकिन जैसे मान लो कुछ सिग्नल्स छोड़े जाते हैं, उन सिग्नल्स के माध्यम से मान लो वो कुछ फॉर्म में सिग्नल्स छोड़े जाते हैं जिनको अगर कहीं लाइफ एग्जिस्ट करती होगी, कोई टेक्नोलॉजी ऐसी होगी तो उसको डिटेक्ट करके और हमें पता चल जाएगा और उनको भी पता चल जाएगा। और अभी कहा गया कि अभी फ़िलहाल के लिए सिग्नलिंग के लिए न्यूट्रिनो पार्टिकल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन पहले Arecibo को समझो, Arecibo क्या है। Arecibo जो मैसेज है ये एक इंटरस्टेलर, मतलब जो डिफरेंट स्टार्स के अराउंड प्लैनेट्स हैं, गैलेक्सीज हैं, उनके उन उनमें रेडियो वेव्स के माध्यम से मैसेज को सेंड किया गया था। ये लगभग 1974 में किया गया था और इसमें जो सेंड किया गया था वो एक मैसियर 13 ग्लोबल क्लस्टर, इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। मतलब डिफरेंट डिफरेंट जो ग्रुप ऑफ स्टार्स हैं, कॉन्स्टलेशंस हैं, वहाँ पे मैसेजिंग जो है की गई। मतलब हमने क्या किया कि मैसियर जो 13 है, जो ग्लोबल क्लस्टर मतलब क्लस्टर ऑफ स्टार्स, उन वहाँ पे हमने ये मैसेजेस सेंड किए रेडियो वेव्स के माध्यम से। एंड फिर इसके माध्यम से हम ये भी शो करना चाहते हैं कि हम किस प्रकार का टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हमने अचीव कर लिया है सिग्नलिंग में या मैसेजिंग में किस तरीके से कर कर लिया गया है। तो अभी जो लोकेशन एम थर्टीन पे फोकस किया गया था, जो कि इंडिया मतलब अर्थ से 25,000 लाइट ईयर दूर है, और ये इसके माध्यम से हमने अपना Arecibo टेलीस्कोप जो कि प्यूर्टो रिको, उसको भी हमने लाइक रीमॉडल भी किया, उस टेलीस्कोप से चीज़ों को ऑब्जर्व करना इस इन वेव्स के माध्यम से ऑब्जर्व भी किया गया। तो कुल मिला के ये जो मैसेज सेंड किया था 1974 में, उसी का नाम Arecibo मैसेज रखा गया, ठीक है। और ये मैसेज जो 13 है ये क्या है, ये बेसिकली ग्रेट ग्लोबुलर क्लस्टर के रूप में भी कंसिडर किया जाता है। इट, इसमें क्या है कि बहुत सारे स्टार्स या जो बहुत सारे स्टार्स इंक्लूडेड हैं, जैसे है ना, एंड एम थर्टीन की जब हम बात uh, करते हैं तो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट स्टार्स या कॉन्स्टलेशन का एक ग्रुप है जिसे एम थर्टीन बोला जाता है, वहीं पे मैसेज को सेंड किया जाता है। Arecibo मैसेज आपको याद रखना है। अब अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक शब्द मेंशन है न्यूट्रिनो पार्टिकल्स। अब कहा गया कि अगर हमें जो मैसेजिंग करनी है वो मैसेजिंग सिर्फ निर्भर ना करे रेडियो वेव्स पर, अब न्यूट्रिनो पार्टिकल्स पे रहना चाहिए। न्यूट्रिनो पार्टिकल्स यूज़ करने की बात किया गया है। तो ये क्या है, न्यूट्रिनो पार्टिकल्स इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हैं, मासलेस हैं, स्पीड ऑफ लाइट की तरह ये ट्रैवल कर सकते हैं, reacts to gravity and weak nuclear force, mostly passes through the matter, कोई भी मैटर उससे पास हो सकते हैं। फिर उसके बाद क्या है, हैज़ एंटीमैटर्स इक्विवेलेंट्स। एंटीमैटर का मतलब क्या होता है, जैसे एंटीमैटर जैसे इलेक्ट्रॉन है, ये नेगेटिव है तो इसका अपोजिट एंटीमैटर जो भी पार्टिकल होगा वो पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो ये एंटीमैटर्स भी होते हैं। तो यहाँ पे इसके हैज़ एंटीमैटर इक्विवेलेंट्स। फिर उसके बाद बिलियंस ऑफ न्यूट्रॉन स्टार्स जो हैं वो पास होते हैं थ्रू बॉडी, हमारे एवरी सेकेंड में पास होते हैं। मतलब न्यूट्रिनो पार्टिकल्स जो हैं वो यूनिवर्स से भी अर्थ की तरफ मूव करते हैं, हम भी एक्सपीरियंस करते हैं, बट पता कुछ नहीं चलता है। क्यों? क्योंकि ये एक तरीके से ये जो पार्टिकल्स हैं, these particles are basically neutral and massless. क्योंकि मासलेस है तो हमारे शरीर से भी पास होंगे, हमें पता ही नहीं चलेगा। नेक्स्ट देखते हैं, stabilising frayed ties yet hurdle ahead. अब इसमें देखो, इनमें इसमें ये जो आर्टिकल है इसमें मैंने जो आपके लिए टॉपिक पिक किया है तो ये बेसिकली इन्होंने चर्चा अपने हिसाब से की है रिलेटेड विद द यूएस और चाइना, ठीक है, यूएसए और चाइना के बीच का जो लड़ाई है उसमें किया है। बट यहाँ पे जो टॉपिक मैंने यूनिक पिक किया है वो ताइवान की ज्योग्राफी के ऊपर, ठीक है, क्योंकि यहाँ से ताइवान न्यूज़ में है, ताइवान की ज्योग्राफी हमें जानना है। बट थोड़ा सा मैं कंटेक्स्ट आपको देता हूँ, इसमें आसान आपको रहेगा, क्योंकि देखो हमने बहुत बार चर्चा कर रखी है related with US China and all, लेकिन अभी थोड़ा सा पॉइंट एक बार देख लेते हैं, ठीक है, कि इनके बीच में क्या थोड़ा सा दिक्कतें चलती रहती हैं। तो यूएस वर्सेस चाइना की अगर बात करें तो देखो मेनली क्या है, ये एक लड़ाई है डोमिनेंस की, दोनों के बीच में डोमिनेंस की लड़ाई है, है ना। तो जैसे मान लो यूएस की बात करोगे तो एक तरफ यूएस है, तो यूएस मान लो क्वाड डेवलप कर रहा है, ठीक है, क्वाड है, या India Middle East economic corridor है, इसको डेवलप कर रहा है। इंडिया ताइवान के साथ अपने रिश्ते डेवलप कर रहा है, सॉरी यूएस ताइवान के साथ है, वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में प्रेजेंस इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। और यूएस आपका टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट करना चाहता है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, फिर इकोनॉमिक एडवांसमेंट लेवल पे भी वो बढ़ना चाहता है, सारी चीज़ें हैं। चाइना की बात करोगे तो चाइना काउंटर करना चाहता है यूएस का, यूएस के डोमिनेंस को, तो ये अपना ही प्रेजेंस वेस्ट एशिया में बढ़ा रहा है। फिर उसके बाद one belt one road initiative से अपने डिफरेंट कॉरिडोर्स बना रहा है। इंडिया को काफ़ी हद तक सराउंड का अपना जो है वो आ, कर रहा है। ये भी काफ़ी अधिक टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट काफ़ी अधिक जो है वो कर रहा है। और अभी जो कहा जाता है गाज़ा और इस सब में जो इन्वॉल्व है तो वो ईरान को सपोर्ट प्रॉपर जो है वो चाइना के द्वारा ही प्रोवाइड जो है वो किया जा रहा है। अभी जो कॉरिडोर सक्सेसफुल ना हो तो अभी आप देखोगे तो हौतीज जो हैं उनके माध्यम से भारत की शिप्स, इसराइल की शिप्स, उनको भी रोका जाता है। तो ये सब है कि ये सब इनके बीच में कुल मिला के सब डोमिनेंस की खेत है, मतलब डोमिनेंस की लड़ाई जो है वो आपकी चल रही है। अब इसमें नयापन क्या है थोड़ा सा वो हम लोग देख लेते हैं, जो हमें थोड़ा सा यूनिक रखना चाहिए, अपने कंटेंट को यूनिक रखना चाहिए, बार बार रिपीटेटिव नहीं हो कंटेंट, ऐसा हमको देखना है। तो अभी जो मैंने आपके लिए ज्योग्राफी के लिए पिक किया है, और आपको ये भी मैं बता दूं ज्योग्राफी में जो चीज़ मैंने कवर की हुई है, अगर आप देखो पिछले प्रीलिम से पहले भी चार पाँच दिन पहले एक वीडियो निकाला था, सत्ताईस मिनट का वीडियो था, उसमें चार क्वेश्चंस थे, पूरे मैपिंग के क्वेश्चंस थे उसमें। तो वो आइडिया लग जाता है कौन सा रीजन न्यूज़ में है, किसको देखना पड़ता है। तो ये थोड़ा सा अच्छे से आप लोग को फॉलो करना है ना, यही सब एरियाज हैं जो आपको प्रीलिम्स पास करा देंगे ईजिली। अब देखो यहाँ पे देखो ताइवान है, ताइवान में आपका केंतिंग नेशनल पार्क लोकेटेड है। ताइवान किस ओशन में है? पैसिफिक ओशन के अंदर है। इधर ताइवान स्ट्रेट है। तो आप देखो चाइना और ताइवान को कौन अलग कर रहा है, तो ताइवान स्ट्रेट है। फिर आपके यहाँ सन मून लेक है, ताइपी इसका कैपिटल है। तो ये सब कुछ फैक्ट्स आपको ताइवान के कंटेक्स्ट में देखना है। फिर यहाँ पे जो एक दूसरी चीज़ हमें देखना है वो क्या है कि ये जो ताइवान है, ताइवान के पास से run through the Tropic of Cancer यहाँ से आपका पास होता है, इसको फार्मोसा भी बोला जाता है। और ये बेसिकली जियो सिंक्लाइन से फॉर्मेशन हुआ था। देखो जियो सिंक्लाइन का मतलब आप ये मानो कि ये सेडिमेंट है जो कि फैसिलिटेट करता है फॉर्मेशन ऑफ माउंटेन्स और ये जो आइलैंड्स, इनके फॉर्मेशन के लिए सेडिमेंट है। तो जैसे मान लो आप मानो कि जैसे जैसे बालू रखी है और आप एक तरफ से हाथ इधर लगाओ, एक तरफ हाथ इधर लगाओ, बालू को ऐसे प्रेस करोगे तो बालू ऐसे ऊपर उठेगी। तो आप मानो कि ऐसे ही एक पूरे समुद्र में सेडिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं और यही सेडिमेंट्स बेसिकली हेल्प करते हैं फॉर्मेशन ऑफ माउंटेन्स या आइलैंड्स, इन्हें हम जियोसिंक्लाइन बोलते हैं। और यहाँ पे जो दो मेजर प्लेट्स इन्वॉल्व हैं इसके फॉर्मेशन के लिए, तो वो यूरेशियन प्लेट है आपका, प्लस ये ये आपका यहाँ पे जो है, यहाँ पे आपका, यहाँ पे it was formed when Eurasian plate slid over an old chain of volcanic island in the Philippines mobile belt at the northern end of the island. The Philippine mobile belt uh, sank under the Eurasian plate. मतलब जो फिलीपीन की मोबाइल बेल्ट है uh, है वो it went inside the Eurasian plate and then there was a formation of Taiwan. Taiwan का फॉर्मेशन हुआ था। अब ये बहुत ही मतलब उस रीजन में भी लोकेटेड है, आइलैंड आर्क रीजन में भी लोकेटेड है। अब यहाँ पे दो चीज़ें थोड़ा सा मैं एक बार और बता देता हूँ आपको, कंसेप्ट आपको एक और कंसेप्ट इसमें ज्योग्राफी का आ, आ जाएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं। देखो जनरली क्या होता है कि जनरली आप इस चीज़ को समझो कि जैसे मान लो कि कोई एक प्लेट है, सपोज करो ये एक प्लेट है और ये पूरी की प्लेट जो टेक्टोनिक प्लेट जिसे हम कहते हैं। अब यहाँ पे जो ये टेक्टोनिक प्लेट है तो आ, जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई यहाँ पे आपका एक ट्यूब सी है, ठीक है, इसे हम बोलते हैं मेंटल प्लूम शब्द इस्तेमाल करते हैं, मेंटल प्लूम शब्द इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब यहाँ से वॉल्केन जो अंदर मैग्मा है वो इस मेंटल प्लूम से इस ऊपर तक जाएगा अंडर प्रेशर। काफ़ी अधिक आपका जो मैग्मा मान लो यहाँ पे प्रेजेंट है तो ये मेंटल प्लूम के माध्यम से ये सरफेस के ऊपर आएगा। तो ये जो सरफेस है जहाँ से ये मैग्मा बाहर की तरफ निकलेगा इसको हम हॉट स्पॉट बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, we use this term called as hot spot. और यही हॉट स्पॉट क्या होता है, जनरली क्या होता है, प्लेट्स मूव करती हैं ऐसे। तो मान लो अभी ये यहाँ है, फिर क्या है ये ये वाला पार्ट इधर मूव कर जाएगा, फिर ये वाला पार्ट इधर चला जाएगा। तो ये देखो जनरली ये तो फिक्स होता है लेकिन ये मूव होता है। जैसे मान लो, जैसे ये मान लो ये मेंटल प्लूम है और ये टेक्टोनिक प्लेट है ऐसे, तो ये मेंटल प्लूम है तो ये फिक्स रहेगा और ये जो है ये मूव करेगा ऐसे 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 ऐसे। तो आप देखोगे पहले ये वाला हिस्सा यहाँ पे इसके ऊपर है, फिर ये वाला हिस्सा ऊपर आ जाएगा। तो जैसे जैसे मान लो ये ऐसे मूव करेगा तो ऐसे ऐसे ही आइलैंड आर्क्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, आइलैंड आर्क्स का फॉर्मेशन होता है। और ये आइलैंड आर्क्स के अराउंड ही ताइवान भी आपका लोकेटेड है और इसको हम हॉटस्पॉट शब्द जो है वो यूज़ करते हैं, use the term called as hot spot शब्द हम यूज़ करते हैं। तो अब आपको लगेगा कि देखो ज्योग्राफी के हम एडवांस टॉपिक्स एक प्रकार से ये डिस्कशन जो है वो कर रहे हैं। तो ये कुछ फैक्ट्स थोड़े से आपको देखने हैं, है ना। नेक्स्ट देखते हैं global goal on adaptation and road from Dubai. अब ये टॉपिक आपको नोट करना है, you have to note it down under COP twenty eight. COP twenty eight पर हमने काफ़ी सारी चर्चा ऑलरेडी कर रखी है, नई नई चीज़ें आ रही हैं। अगर आप अपने नोट्स को देखोगे ना, आपका जो कंटेंट बनेगा अल्टीमेट कंटेंट रहेगा। मैंने आपको बोला था कि कॉप ट्वेंटी एट से रिलेटेड आठ दस पेज छोड़ देना। अब देखोगे आप हर डायमेंशन आपका कवर हो गया। अब एक नया डायमेंशन इन्होंने चर्चा की हुई है, ये नया डायमेंशन आ गया, नया डायमेंशन है तो उसके कुछ पॉइंट्स हमें जानना है। हमने climate financing, climate justice already ये सब एक्सप्लेन डिस्कस किया, जहाँ जिस पर इन्होंने यहाँ भी चर्चा कर रखी है, बट उसको रिपीट नहीं करेंगे। अभी हम लोग जो डिस्कशन करेंगे, इन्होंने जीजीए के बारे में डिस्कस किया है तो वो समझेंगे। तो कॉप ट्वेंटी एट के बारे में डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पे इसको समझने से पहले दो टर्म्स हमें समझना है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। दो टर्म्स हैं, एक टर्म्स एक टर्म है एडाप्टेशन, दूसरा टर्म है मिटिगेशन। एडाप्टेशन और मिटिगेशन के बीच का अंतर वो है, वो हमें समझना है। मिटिगेशन का मतलब क्या होता है कि जैसे कि जो फैक्टर रेस्पॉन्सिबल है, मान लो क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो ग्रीन हाउस गैस के एमिशन की वजह से आपका क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो ग्रीन हाउस गैस के एमिशन को रिड्यूस करना, इसे हम मिटिगेशन बोलेंगे। अगर मान लो क्लाइमेट चेंज हो रहा है और उसके प्रति हम अपने आप को चेंज कर रहे हैं, उसे हम एडाप्टेशन बोलेंगे। जैसे मान लो टेम्परेचर बहुत बढ़ रहा है तो हम अपने एग्रीकल्चर को बदलाव कर रहे हैं, वो एडाप्टेशन होगा। तो यहाँ पे दो शब्द आपको याद रखना है, जैसे मान लो कि emission reduction, renewable energy, energy efficiency, ये मिटिगेशन होगा। जैसे Climate resilient infrastructure, disaster management, ये अडाप्टेशन के कंटेक्स्ट में आएगा। कुछ चीज़ें दोनों में कॉमन होती है, जैसे community and employee wellbeing, creation of shared value, conservation of natural resources. अब जो मेंस का मैंने क्वेश्चन दिया था उसकी थोड़ी फ्रेमिंग मुझे और अच्छी करनी पड़ेगी। तो उसमें आ, उसमें जो मतलब आप ये देखोगे तो ये जो चीज़ें हैं ये दोनों एडाप्टेशन में भी हेल्प करेंगी और मिटिगेशन में भी हेल्प करेंगी, दोनों में हेल्प करेंगी। तो यहाँ पे आप समझने का प्रयास करो कि यहाँ पे अभी फ़िलहाल जो कॉप 28 की मीटिंग आपकी हुई थी दुबई के आ, अंदर, तो वहाँ पे अभी एक चीज़ रखी गई है, that is like अभी जो फोकस किया गया है like that is related with the adaptation. अब इसमें पेरिस एग्रीमेंट जो था उसमें भी global goal on adaptation GGA जिसे हम कहते हैं उस पर फोकस किया गया था। फिर ट्वेंटी ट्वेंटी कॉप ट्वेंटी सिक्स में, कॉप ट्वेंटी सेवन में भी सेम चीज़ फोकस की गई है। और इसके बाद ही फिर जो एक फ्रेमवर्क अडॉप्ट किया गया था कॉप ट्वेंटी एट का रिलेटेड विथ अडाप्टेशन। तो यहाँ पे चैलेंज बहुत सारे हैं अडाप्टेशन के कंटेक्स्ट में, लाइक फॉर एग्जांपल कि जो uh, जैसा अगर आपको अडाप्टेशन करना है किसी चीज़ का तो हमें ये देखना पड़ेगा कि किस लेवल का क्लाइमेट से रिलेटेड uh, जो डिज़ास्टर या हैजार्ड है वो किस तरीके से है, किस प्रकार का इम्पैक्ट है, कौन किस किस पर ज़्यादा रिस्क है, कौन ज़्यादा वन वनरेबल बनता है, किस बेसिस में आप कैलकुलेट करोगे। मैट्रिक्स एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि क्या इंडिकेटर्स हैं, क्या फैक्टर्स जिस बेसिस में आपको कैलकुलेट करना है। आप बोलोगे ये रिस्क में है या ये वनरेबल है, लेकिन वो किस बेसिस में आप उसको कैलकुलेट करोगे, तो वनरेबिलिटी और कैसे देखोगे, तो मैट्रिक्स कैसे आप डेवलप करोगे, ये एक चैलेंज जो है बनता है। और फिर तभी हम एक नेशनल एडाप्टेशन प्लान बना सकते हैं, प्लानिंग प्रोसेस लेकर आ सकते हैं, स्ट्रेटजीज जो है वो डेवलप कर सकते हैं बाय 2030। तो ये चीज़ें हमें देखनी पड़ेंगी। फिर बाय 2027 पार्टीज ने जो फ्रेमवर्क जो है जीजीए का, उसमें ये भी कहा है कि हम अर्ली वार्निंग सिस्टम लाएंगे, क्लाइमेट इंफॉर्मेशन सर्विस जिसके माध्यम से जो भी रिस्क है, मतलब क्लाइमेट इंफॉर्मेशन कि अभी ये क्लाइमेट अभी यहाँ पे इस प्रकार का है और इस प्रकार का है तो हमें इस प्रकार के स्टेप्स लेना पड़ेगा जिससे रिस्क जो है उस उसके इम्पैक्ट को रिड्यूस किया जा सके। क्लाइमेट रिलेटेड डेटा इंफॉर्मेशन उसको आप बेटर ऑब्जर्व करना जिससे कि बेटर तरीके से, अच्छे तरीके से प्रिडिक्टेबिलिटी हो सके या फॉरकास्टिंग आपकी कहीं हद तक बेटर आपकी जो हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें भी आपकी हाईलाइट की गई हैं और इसमें इसी के माध्यम से जो डिफरेंट एडाप्टेशन से रिलेटेड मेजर्स हैं वो हम ले सकते हैं। अब इसमें ये भी आपका हाईलाइट किया गया है कि जैसे मिटिगेशन की अगर बात की जाए तो मिटिगेशन में हम ये कहते हैं कि ठीक है, मिटिगेशन में हम ये कहेंगे, मिटिगेशन का अप्रोच क्या है कि जैसे अच्छा 1.5 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर आपका बढ़ना नहीं चाहिए और है ना, और अगर उसके लिए हमें जो कदम उठाना है, मान लो जो भी कदम हम उठा रहे हैं जिससे कि गैस का एमिशन ना हो, ग्रीन हाउस गैस का एमिशन ना हो, ये सब हम कर रहे हैं। लेकिन एडाप्टेशन के लिए फोकस क्या किया जाता है कि 1.5 डिग्री से ज़्यादा होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि देखो एडाप्टेशन की भी लिमिटेशन है। अब 3 डिग्री सेल्सियस और 4 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़े तो एडाप्टेशन आप कर ही नहीं सकते हो। तो एडाप्टेशन जब, क्योंकि वो बहुत एक्सट्रीम स्टेप हो जाता है तो इसमें प्रायोरिटी भी थोड़ा सा रिड्यूस हो जाती है इन कंपैरिजन टू मिटिगेशन। तो वो एडाप्टेशन से ज़्यादा फोकस मिटिगेशन पे ज़्यादा जो है करने का प्रयास करते हैं। तो greater level of mitigation that will reduce the need for additional adaptation effort. तो ये बोला जाता है कि यार आप मतलब एडाप्टेशन की जगह इट्स बेटर आप एडाप्टेशन पे इतना फोकस कर रहे हो, इससे बेटर मिटिगेशन पे कर दो। समझ, इस चीज़ को समझो कि क्योंकि देखो एडाप्टेशन की लिमिटेशन है ना, मान लो ऑन एन एवरेज टेम्परेचर तीन से चार डिग्री से सेल्सियस से बढ़ गया तो फिर अडाप्ट कैसे करोगे, तो वो एक चैलेंज है। तो इसलिए कहा गया मिटिगेशन पे ज़्यादा फोकस करोगे तो अपने आप एडिशनल जो अडाप्टेशन आपको करना वो करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। ये थोड़ा सा मैं इसकी फ्रेमिंग थोड़ा और बेटर करूंगा क्योंकि दो शब्द यहाँ सेम हो गए हैं। Adaptation and mitigation are two equally equally strategy placed strategy against climate change, ठीक है, और two equally placed strategy against climate change but not equally placed, ठीक है, मतलब रखा तो जाता है बट असल में इक्वली प्लेस्ड नहीं है। कहने का मतलब इस क्वेश्चन का ये है। कोई डाउट हो तो इस नंबर पे मुझे रीच कर सकते हैं। AAKLAN Series Saurabh Pandey C S E app के अंदर है तो उसको आप हिस्सा बन सकते हैं। इसके अलावा Saurabh Pandey C S E app को डाउनलोड करना, इसमें ई बुक भी पड़ी हुई है, पॉइंटर करंट अफेयर के पीडीएफ भी पड़े हुए हैं और भी कई सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। एग्रीकल्चर ऑप्शन अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है तो इसको ज़रूर से JOIN करें, ठीक है। बाद में फिर ये ऑफ नहीं रहेगा तो फिर आपको बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। फिर यहाँ पे जो मेंटरशिप प्रोग्राम है, इस मेंटरशिप प्रोग्राम को जो चौबीस की तैयारी कर रहे हैं, प्लीज़ मैं इसको भूलना नहीं है, JOIN करना। इस मेंटरशिप प्रोग्राम के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें हम लोग का कवरेज रहेगा, फोकस रहेगा, चाहे पी आई क्यूज़ के माध्यम से वो है, सब्जेक्ट्स कौन सा कैसे पढ़ें, कौन सी बुक पढ़ें, कौन से एरिया को फोकस करना है, टारगेट्स मिलेंगे तो इससे आप डाइवर्ट नहीं होगे, किस टेस्ट सीरीज़ को करें, कैसे करें, करंट अफेयर्स कैसे करें, हर चीज़ का मतलब एक टारगेट मान लो आपको मंडे को मिल गया, सैटरडे को रिव्यू होगा, वन टू वन इंटरेक्शन, सब कुछ इसके अंदर होगा, ठीक है। तो ये फोकस्ड तरीके से रहेगा। जैसे होता है ना कि ट्रेन का इंजन होता है और फिर पीछे डिब्बे लगे होते हैं, तो मेंटर के रूप में मैं इंजन का काम करूंगा और आप मेरे पीछे लग के और बढ़िया तरीके से हम इस प्रोग्राम के माध्यम से कि जो भी मतलब थोड़े बहुत नंबर से रह जाते हैं। अब जैसे मान लो कई लोग ऐसे भी होंगे जो एकदम से पढ़ाई ही शुरू कर रहे हैं, तो मैं उनको ये कहूँगा कि पहले आ, कुछ चीज़ें मतलब मान लो आपने अभी एक पढ़ाई ही नहीं है और आप सर सोच रहे हो कि मैं चौबीस की तैयारी कर लूँ, मेरा ये मानना है कि मेंटरशिप प्रोग्राम का वही हिस्सा बने जो एक लेवल अचीव कर चुके हैं। लेवल अचीव करने में तो अपनी बेसिक बुक्स पढ़ चुके हैं, ये सब चीज़ें थोड़ी बहुत कर चुके हैं, सेशंस अटेंड कर रहे हैं, एक लेवल ऑफ एप्टीट्यूड डेवलप हुआ है, बट फिर भी प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो रहा है, तो वो ज़रूर से इस मेंटरशिप प्रोग्राम का हिस्सा बने, जिसके माध्यम से, क्योंकि कुछ एक थोड़ा पुश चाहिए वो मैं आपको देके और एक एक प्लान स्ट्रेटजी के माध्यम से हम लोग का प्रीलिम्स जो है निकल जाएगा। ये उसकी पूरी श्योरिटी आपकी रहेगी, ठीक है। तो ये मुझे मेल आप लोग करो जिससे मुझे आइडिया लग जाएगा, ठीक है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सारे जितने भी सब्जेक्ट मेंशन है, अटेम्प्ट कौन सा है, सी सेट का कैसा आपका है, बैकग्राउंड क्या है, सारी जानकारी आप मुझे सेंड करो, ठीक है। आप Saurabh Pandey UPSC Telegram channel का हिस्सा बनो, उसमें भी सारी अपडेट आपको मिल जाएंगे, पीडीएफ अच्छे मिलते हैं, इस सेशन का पीडीएफ भी मिलता है, मैगजीन का पीडीएफ मिलता है, सब कुछ यहाँ पे भी अवेलेबल है, वो भी आप लोग गो थ्रू हो। तो आज के लिए इतना ही। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलता है नेक्स्ट सेशन के अंदर। Thank you everyone, thank you.